नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। यदि आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें। दोस्तों ये वीडियो कक्षा छः, सात, आठ, नौ, दस के लिए बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है। वीडियो के आप एंड तक बने रहें। यदि आप साइंस विषय में रुचि रखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए खास होने वाला है। वीडियो के आप लास्ट तक बने रहें। अभी दिखाता हूँ दोस्तों क्या महत्वपूर्ण चीज़ है। पाचन तंत्र जो मनुष्य के अंदर होता है उसकी चर्चा करने वाले हैं। ये देखिए, सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा होगा मुख। सबसे पहले भोजन यहाँ प्रवेश करता है मुख के अंदर। फिर देखिए ये आहार नली इसमें प्रवेश करता है। जैसे ही भोजन मुख में प्रवेश करता है तो मुख में दांत पाए जाते हैं। दांत भोजन को छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित कर देता है। और हमारे मुंह के अंदर जीभ होती है, जो जीभ के नीचे लार ग्रंथि होती है दोस्तों, वो कार्बोहाइड्रेट पाचन में मदद करती है। कार्बोहाइड्रेट का मतलब होता है कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों आगे बात कर लेते हैं। ये यहाँ से लार साथ मिलके भोजन की आहार नली में आ जाती है। आहार नली संकुचित होती है तो अमाशय में भोजन प्रवेश करता है। अमाशय के पास में लीवर है, अग्नाशय है। और देखिए दोस्तों ये डायग्राम से आपको बताया गया है बहुत ही सुंदर तरीके से। अमाशय पाचन तंत्र का सबसे बड़ा भाग भी है चौड़ाई की दृष्टि से। ठीक है दोस्तों, देखिए अमाशय में जैसे भोजन प्रवेश करेगा तो पित्ताशय है वो पित्त रस स्रावित कर देगा और अग्नाशय वो अग्नाशय रस स्रावित कर देगा। भोजन धीरे धीरे आगे छोटी आंत में प्रवेश कर जाएगा। ये देखिए डायग्राम के माध्यम से छोटी आंत पचे हुए भोजन को रक्त के माध्यम से सभी शरीर के भागों में विभाजित कर देगा और जो बड़ी आंत है वो बिना पचे भोजन को गुदा द्वार द्वारा बाहर निकाल देगा। ये था दोस्तों पाचन तंत्र सिंपल एवं सरल भाषा में। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद।